हेलो फ्रेंड्स हस्ते स्वर माध्यमिक साड़ा आपनू हार्दीक स्वागत करे छे वेलकम स्टुडेंड्स आजे आपनों सब्जेक्ट छे इंग्लिस ग्रामर अने तोपिक छे तमने स्क्रीन पर जोवाईच छे डायरेक्ट एन इन डायरेक्ट स्पीच एटले के प्रत्यक्स अने परोक्स का थन बेजिक पॉइंट ना अगाव अपने लेक्चस सिखी गया छे आजे पन ठोडू बेजिक सिखी सु अने त्यार पचि आपने सु करे सु मेंद फोमप जै सु अने के वी रीते डायरेक्ट-इन डायरेक्ट माँ चेंजी स्थाइ छे अने काई रीते तेमा चेप्टर मा तमने तमारा कोर्स मा आपिव छे ए जोई सू। तो अहीं आर डायरेक्ट स्पीच एटले सू तो बे व्यक्ति नी प्रत्यक्स वाद बराबचे अने इन डाइरेक्स पी चटले सु, तो बे वक्तिनी प्रत्यक्सवाद त्रिजोव्यक्ती बिज्याने जईने का हे, तो एसु थायू, तो इन डाइरेक्स पी थायू, आये नू कोमन मिनिंग थायू, बरावचे, तो जो ही ए, आगल, तो आजे आपने बेजिक पोइंट्स भ तो एवी रिते, आमापण डाइरेक्स इन डाइरेक्स ना बेजिक पोइंट्स छे, तो आपने जोईए, तो काले पन जोईतु, आजे पन फरी रिवाइस करी लईए, कि टाइप्स ओप सेंटेंसिस आपने काया भणवाँ चे डाइरेक्स पीच माँ, तो पेलू छे, एसर् एटले विधान वाक्या, जे वाक्ये नी पाचाल प्रस्नाचीन सोरी पूर्ण विराम हसे, तो एनसू कैसू विधान वाक्या, त्यार पची छे, इंटरोगेटिव एटले के प्रस्नात वाक्या, जे वाक्ये नी पाचाल प्रस्नाचीन हसे, एतो सिंपल छे, एनसू कैसू आपणें प्रस्नात वाक्या आर इते आपणें आ वाक्योंने ओलखी सक्किये छे येना तमनें हो साइन कवचु, त्यारफची चे इंपेरेटीर इंपेरेटीर एट लेके कोई भी आगनार के endured होए, तो एना सु कैसु आपने imperative त्यार पची चोथू प्रकार छे एकसले मेटरी एटले के उदगार उदगार चिन्ह होए तो एने आपने सु कैसु उदगार वाक्य त्यार पची छे ओप्टेटीव एटले के सुभेच्छा दर्सक वाक्या एना सु कैसु आपने ओप्टेटीव सेंटेंसिस तो आप पांच प्रकार आपने आई direct indirect चेप्टर मा भड़वाना रेसे अगल जोई है तो direct speech कोने केवाई direct speech नो अर्थ सु तो जोई है अगावपन जोई हुचे फरिद ही जोई है तो direct speech एटले सु तो sentence that expresses is the conversation of the person speaking or listening in double court is called a direct speech सु केछे a sentence that expresses एटले के जे sentence बोलवा मा के conversation एटले के वाच्चित करवा मा आवे बे पर्सन वच्चे एटले के speaker आने listener वच्चे एजे वाक्य होई एबे inverted, quoted मा आप्यू होई तो एने आपड़े सु कैसू direct speech वाड़ू वाक्य कैसू त्यार पच्ची बीजो एनो पोईंट सु छे तो such a case the name of the speaker and listener is given outside and quotation mark along with the reporting verb तो सु के छे the name of the speaker एटले के जे speaker नू नेम होई छे मिन्स के जे बोलनार नू and listener is given outside the quotation एटले के जे inverted कोमा मा जे reporting speech आपी हसे एनो बाहर नी side जे हसे एनो सु कैसू आपड़े reporter अने listener बराबर छे तो एना आपड़े उधारन दरा सारिक दे समझी सकी सू तो रोहन say to Mohan you are busy now बराबर आएक वाक्या छे example छे तो एमा रोहन एसू छे तो या रोहन ए speaker छे बराबर छे त्यार पछी मोहन एसू छे तो मोहन listener छे बराबर मोहन listener छे ज्यार रोहन सू छे speaker छे त्यार पछी you are busy now आखु वाक्या जे छे एसू के वासे तो reporting जे डाइरेक्ट मा आपड़े उधारन कोमा में ए डाइरेक्ट स्पीच के वासे बराबर छे अने say to जे छे जे सांकले छे रोहन अने मोहन ने कंजक्ट करे छे एनसू का इसू reporting वर्ब बराबर छे तो आ रिते वाक्या ने अपने समझी सक्ये पेलू जे बोले छे एटले reporter पछी सू आवसे तो reporting वर्ब त्यार पछी सांभलनार एटले listener अने inverted कोमा मा सू आवसे direct speech एटले के reporting speech आवसे त्यार पछी आगल जोई ए तो आ direct speech नो fundamental rules थाया means के common एना meaning अवे आपने indirect ना जोई सू तो indirect speech एटले सू तो indirect speech एटले when the conversation between the speaker and listener जारे speaker आने listener वच्चे एटले के बोलनार आने सांभलनार वच्चे वाच्चित थाई छे is not written as it एटले के एवी रितेट नाथी लखा थी जेवी रितेट नाथी लखा थी जेवी रिते तेलो को वाच्चित करे छे बराबचे पन सू थाई छे तो धा reporting verb conjunction, pronouns and tenses changes in the quotation mark as well as other changes which are written according to the table एटले के एवी रितेट नाथी लखातू के जेवी रिते तेलो को वाच्चित करे छे पन 30 वेक्ति धवरा तेने केवा मा आवे छे अने तेमा changes थाई छे कई रिते ए आगल आपने जोई सू बिजू छे बिजो पोइंट वेन राइटिंग एनी सेंटन्स इन डायरेक्ट स्पीच धकोमा आपिए धकोमा एंड डबल कोटेशन मार्क आर रिमूवड एंड आंसर इस गीवन एड़ द एंड बराबर फूल स्टोप यहां फूल स्टोप आपिए बराबर जे काउंस मा तमने जोवाई छे तो इने सुक एवा मांगे छे तो ज्यारे डाइरेक्ट स्पीच मा थी इन डाइरेक्ट स्पीच मा फेरावा मा आवे छे त्यारे डाइरेक्ट स्पीच मा जे इन्वेडर कोमा मा वाक्या आपेलू होए छे तेसु थासे तो जे डबल कोटेशन मार कासे ये रिमूथ है जासे अने जे अल्प विराम मिंस के कोमा आपेलो हसे ये पन रिमूथ है जासे अने छेले अई डाय अइन डारेक्ट स्पीच मां फेरोया पची पूर्ण विराम मुकासे तो एना अपड़े एक्जांपल जो ये तो रोहन टोल्ड मोहन that he was busy then then तो नाव हतु आगलना सेंटत माव हतु तो एनु ये धेन थाई बराबर चे रोहन सेड टूहतु मार का अटरो थासे टोल्ड रोहन टोल्ड मोहन पची इन्योट कोमा कांड या डाय तो थासे देट, सु थासे देट, बराबर छे, पच ही, he was busy then, अवे सादो वर्तमान काड़ातों, तो यहां सु द्यो सादो भुत काड़, तो यहां रोहने सु थायो, speaker थायो, मोहने, listener, एले सांबलनार, told एसु थायो, reporting, verb थायो, अने धेट एसु थायो, conjunction, बराबर, तो आ रिते, वाक आपने डिवाइडेशन करी सक्किये छे, आने समझी सक्किये छे, बराबर छे, आसा राखुजू तमने पूर्ण रिते समझावी, एससे के direct speech ने indirect speech नो basic fundamental सु छे, रब छे, हवे, आगर जो ही आपने, तो यहां तमने screen पर जोवाई छे, change for making indirect speech, जारे indirect speech मां आपने वाक्या आने फेरव यह छे, direct मां त्यारे सु चेंजिस थाई छे, तो सेमा सेमा चेंजिस थाई छे, omission of commas, सोरी, commas, तो सु थाई छे, ए, remove थाई छे, commas, use of that, एटले conjunction that मुकाई छे, change of pronoun, एटले के जे pronouns होई छे, जे नामना अर्थमा मुकाईला होई छे, pronouns, ए चेंज थाई छे, change of tense, tenses is change थाई छे, काले आपने जोई तु एम, कि साधा वर्तमान कालनू से मा थसे, साधा भुतकाल मा, चालू वर्तमान कालनू चालू भुतकाल मा, साधो भुतकाल असे तो पूर्ण भुतकाल मा, चालू भुतकाल असे तो चालू पूर्ण भुतकाल मा, अने पूर्ण अंतर इंडायरेक्ट स्पीच मा थसे आर रिते चेंज मा टेंस मा पन चेंजिस थसे चेंज ओप एडवर्ब एडले क्रिया विशेशनों मा पन चेंज थसे ए वाक्या ध्वरा अपने आगल जेमजे मावतु जसे एवी रिते समत्ता जैसू तो आटला चेंजिस ज्यारे आपने डायरेक्ट मा थी इंडायरेक्ट स्पीच मा वाक्या ने चेंजिस करीशू कनवर्ट करीशू त्यारे आटला चेंजिस जे तमने दर्शा वेचे आप पांच टोपिक एटला चेंजिस थसे त्यार पच्छी आगल जोई है तो रूल्स ओब नेरे सन तो रूल्स तू छे तो प्रथम छे the following rules should be followed when converting a direct speech into a direct speech एटले के आ रूल्स क्या follow थाई छे तो converting direct speech into direct speech माने direct speech मां थाई छे क्यारे सू थासे तो जोई है the name of the speaker and listener is given outside the quotation mark but sometimes the name of the listener is given with a comma at the end of the sentence एटले के आमा सू केवा मांगे छे के आगल अपने जोई गया तेम के direct speech मां listener और स्पीकर एक कोमा वाक्या नी बाहार होई छे बराबल छे तो आमा एउ केवा मांगे छे क्यारेक listener छे एक या होई छे तो वाक्याना end पर होई छे वाक्याना छेड़े पन आपेलो होई छे जारो के speaker आगल आपेलो होई वच्चे वाक्या आपेलो होई ने listener पाछड आपीवी होई बराब छे तो एवी रिते पण क्यारे कापी विलू हो है छे, त्यार पची नियम छे the noun or pronoun is used in place of the speaker and the listener अने सु थासे changes तो noun अने pronoun छे, एकोना अर्थमा changes थासे तो speaker अने listener ना स्थाने सु मुका से noun अने pronoun नो use थासे त्यार पची नू नियम छे sometimes a quotation mark has two sentences inside it in such a case, each sentence should be added with conjugation according to the type of sentence and changes according to the table एटले के जारे quotation mark has two sentences inside एटले के जारे quotation mark मां बे पाक्यो पन जोड़े जोड़े आप्या होसे तो a परिस्तिती मां a case मां सु थासे तो each sentences should be added with conjunction according to the type of sentences and changes according एटले के ए बे वाक्यों conjunction ध्वारा जोड़ा से बराबर छे added के गम्मेते लखी ने आगळ आपने जोईसू ए रिते जोड़ा से अने जे टेबल कर्टा कर्मा विभक्तिनू आप्यू छे ए रिते एनू changes थसे जे विरते के लाष्ट मां नाव होसे तो धेन थसे बराबर छे ए विरते जे जे changes जे आपने आगाव पन जोई गया छे ए प्रकार ना changes डाइरेक मां थी indirect speech मां फेरावती वखते थसे बिजु जोई आगड़ तो when the change quarts अवे आपने जहरे quarts ने काड़ी है अने change करी सू त्यारे सू changes थसे तो when the quotation marks are of three dimensional truth the quotation time should not be changed अवे जहरे तमने एकदम dimension truth एटले के सनातन सत्य आपी वसे त्यारे quotation mark कार्स हो तो कोई change सेमा थसे नाई चार पच्छी विजु छे when the reporting verb outside to the quotation mark is of present tense और the reporting verb outside in quotation mark is the auxiliary cell will can may the tenses of the sentences in the quotation mark should not be changed ये तला के सू के वा मांगे छे के present tense आपी होसे ये तला के सादो वर्तमान कार आपी होसे तो एमा वर्ब आपी होसे रिपोर्टिंग वर्ब आपी होसे says tells बराबाचे वील से के सेल से जे आपी होसे तो एमा सू थसे आतमने आपी जा सेल वील केन में तो एमा रिपोर्टिंग वर्ब मां अने quotation mark काडेया पची कोई पन प्रकारनों चेंजिस थसे नाई त्यार पची नू विदान चे when the reporting verb past tense should, would, might, has been taken out of the quotation mark the tense of the sentences in the quotation mark should be changed according to the table below एटले के आज स्तिती मां जारे भुतकाल आपी होसे मिन्स के should, would, could, might, has been तो एमा सू थसे तो आ बदा चेंजिस थसे जो भुतकाल आपी होसे तो जे कोठो आपी हो छे करता गर्मों विबक्तिनों ए प्रमाने चेंजिस थसे टूक मां वर्तमान काल आपी होसे, वर्तमान कालनों रिपोर्टिंग वर्ब होसे तो कोईपन प्रकालनों चेंजिस नही थसे जारे भुतकालनों वाक्य आपी होसे तो चेंजिस थसे बराबचे अने जे कूड, वूड, सूड, माइड चे एम नू एम अज रह से बराबच दाइरेक्क मा थी इनडाइरेक्क मा फिराउसो तो पण आर इते बेजिक फोर्म डाइरेक्क अने इनडाइरेक्क ना तमने समझाया हसे अने काई पण क्वेस्चन होतो पूछ जो मने कॉमेंट बोक्स मा अथो पर्सनली मेसेज करीने पण अगल जो ही है तो यहां स्लाइड छे दे टेंस ओप दे सेंटेंस इन कोटेशन मार्क अवे आमा टेंस ओप दे सेंटेंस इन कोटेशन मार्क मा जो आपी होसे तो डाइरेक्क अने इनडाइरेक्क मा कई रिते रूपां तरण थासे तो यहां direct speech आपी छे, जरह यहां indirect आपी छे, जो simple present आशे तो सु थासे, simple past मा यहनू रूपान तरण थासे एज रिते to be ना रूप, जो am is are आपी आशे, तो यहनू से मा रूपान तर थासे, was where मा त्यार पछी, जो do does आपी आशे, तो से मा रूपान तर थासे, did मा हेवेज आपी आशे, तो सु थासे, हेड, v1 आपी आशे, v1 आपी आशे, verb तो v2 थासे, present continuous आपी आपी आशे, तो past continuous थासे बराबर, present perfect आपी आपी आशे, तो past perfect थासे, आ रिते direct मा थी indirect मा फेरावती वक्षते आशे, आशेंजिस to be ना रूपो, अने टेंस मा थसे, वर्ब मा कई रितनू, भुतकालनू वर्ब कई आवसे, न भूत क्रुदंत कई आवसे, मैंस के वीत्री कई आवसे, या टेंस ना आधरित मुकासे, बराबर छे, तो आपने एक important मा ही सीचे, बद्धुज not down करी ले ज जो, त्यार पछी, तमने यहां जोवाईचे स्क्रीन पर, जे आपना अमना आज आगर सीखी गया, नेरेसन मा के सूड, कूड, एमा चेंजिस थसे नाई, तो एनो, उन तमने जरा डिटेल मा कई दू, तो प्रेजेंट मोडल्स हार चेंजड पास्ट मोडल्स, बराबर छे, जो, आज हे, जो वाईचे तमने मे, केन, वील, से, मुश्ट, एंबल्स उचे, मौडल्स, और जो पास्ट मा करें, तो मेनु सू थसे, माइट, केन नू सू थसे, कूड, वील नू, वूड, सेल नू, सूड, ने मौश्ट नू, हैड, टू, आर इते, चेंजिस थसे, बराबर छे इन डाइरेक मा तमने चेंजी स्थर्शो त्यारे पन जारे तमने डाइरेक स्पीच मा जो would, should, might, or to, a अप यु असे तो तमारे इन डाइरेक मा फेरा उती वखते कोई पन चेंज थसे नाई would, should, might, or to, a, m, n, m, j, आवसे जारे उपर जे आपेला छे में, केन, वील्ड, से, मस्ट, एमा जो डाइरेक्ट मा आप्या आसे आ तो इन डाइरेक्ट मा सू थासे माहिट, केवड, वूड, सूड, हेल्टू आ प्रकारना चेंजिस थासे तो तमने समझाई गई गई हसे हवे, आ बद्धूज, तमें सारी रिते, नोट मा, नोट डाउन करी ले जो केमके आ बद्धीज माहिती बेजिक छे, अने इंपोर्टन्ट छे, आना अधारेज आपने डाइरेक्ट-िंडाइरेक्ट मा वाक्याने कन्वर्ट करी सकी सू तो तमने कोईपण प्रकारन अजूपण बेजिक लेवाले कोई क्वेस्चन होए, तो तमें मने अवस्य पुछी सको छो त्यार सूजी लेक्चर जोता रहो, भणता रहो, अने सारी रिते तैयारी करता रहो थैंक्स पर लिसनिंग, गट ब्लस्यू तो वाल, वेवा गुट देश्टन, श्टे तुनेड